Hello everyone, welcome to Magnet Brains. कैसे हैं आप सभी? बढ़िया, एकदम शानदार। बिल्कुल सर, मैं भी तो यही कहना चाह रहा हूं, मैं भी बढ़िया हूं। और आप सभी का स्वागत किया जाता है एक शानदार से प्लेटफॉर्म पे जिसका नाम है Magnet Brains, जो प्रोवाइड करता है 100% क्वालिटी एजुकेशन बिल्कुल फ्री। जी हाँ, Magnet Brains का इंग्लिश मीडियम चैनल है जो केजी से लेकर ट्वेल्थ तक की एजुकेशन देता है बिल्कुल फ्री। और आपको बता दूं पूरा cbse कोर्स इसमें कवर किया जाता है, जिसमें अगर अपन देखें तो पूरा ncert के सॉल्यूशंस, पूरे topic wise, MIQs, MCQs, one shot, crash course, सब कुछ। और प्रैक्टिस के लिए बताऊं क्या, डीपीपी एंड पीवाईक्यू। जी हाँ, और सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो बच्चों के सामने आती है नोट्स को लेके, वो नोट्स भी करवाए जाते हैं। सारे नोट्स मिलते हैं यहाँ पे, ई बुक्स, ई नोट्स। सर लेकिन हमें दिखते ही नहीं है कहां पर मिलेंगे। मैंने कहा बेटा जरा नीचे देखो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां पर एक लिंक मिलेगी, क्लिक करिए, सीधे अपने नोट्स को उठा लीजिए। बाकी Magnet Brains का हिंदी मीडियम चैनल है जो प्रोवाइड करता है क्लास सिक्स से लेकर, केजी से नहीं, केजी वाला अपना इंग्लिश मीडियम है, क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक की एजुकेशन बिल्कुल फ्री, शानदार तरीके से। इसमें cbse बोर्ड के साथ चार इंपॉर्टेंट बोर्ड्स को कवर करते हैं, UP board, Bihar board, Rajasthan board और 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 जल्दी बताइए, जल्दी बताइए, एमपी बोर्ड। जी हाँ, और सारे सेगमेंट सेम है जो कि अपने किसके तरह हैं, MB Magnet Brains English medium channel के तरह। ठीक है, कहां तक पहुंच चुके थे सर? एक शानदार वीडियो पे है organic chemistry के mcqs पे सर, मजा आएगा सर। organic chemistry के mcqs पे मजा आने वाला है बिल्कुल सर। organic chemistry के mcqs पे टेंशन नहीं लीजिए, आनंद आने वाला है। ठीक है, एमसीक्यू। और सर मैं आपको बार बार कहता हूं ये क्यों जरूरी है एमसीक्यू, इंपॉर्टेंट है mcqs। अब कुछ बच्चे कहते हैं सर जी क्यों इंपॉर्टेंट है, इसका रीजन बता दो। तो मैंने कहा रीजन बिल्कुल साफ है सर, चाहे इलेवेंथ हो चाहे ट्वेल्थ हो, सबसे ज्यादा आज की डेट में आपके पास जो चीजें आ रही है वो एक नंबर मार्क्स की आ रही है। अब इसमें आप mcqs देख लो, असर्शन रीजन देख लो, केस बेस्ड देख लो, सर सिर्फ एक नंबर वाले हैं, लेकिन ये नंबर सीधा आता है, नहीं तो सीधा जाता। इधर आधे वाधे का रोल नहीं होता, आधा पौना सवा ऐसा कुछ नहीं होता, सीधा पूरा मिलेगा या तो पूरा जाएगा। इसीलिए इन क्वेश्चन पे फोकस थोड़ा ज्यादा होना चाहिए, फोकस ऐसा होना चाहिए कि दिक्कतें बिल्कुल भी देखने को ना मिले। समझ पा रहे हैं क्या बोलना चाह रहा हूं? जी हाँ सर, तो बिल्कुल। तो क्या बोलते हो, चालू करें क्या? तो एक बार लाइक और शेयर हो जाए पहले जल्दी, एक बार सेशन लाइक और शेयर हो जाए जल्दी, फिर अपन आगे बढ़ते हैं। क्या बोलती है पब्लिक?
क्या बोलती पब्लिक, जल्दी बताओ। लाइक और शेयर हो जाए जल्दी फटाफट। ये लीजिए, लिख दिया मैंने। लाइक तो बनता है, लाइक तो बनता है बिल्कुल 101%। डन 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 डन, ठीक है सर, बिल्कुल सर, एक नंबर। चलो आगे बढ़े आए, जल्दी बोल दो, बढ़े के नहीं बढ़े पहले। चलिए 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 फटाफट अपन आगे बढ़ने वाले हैं और देखते हैं हम अपन क्या देखेंगे इसके अंदर। पहला क्वेश्चन कैसा आएगा सर? मैंने कहा देख लो, लो देखो भैया पहला क्वेश्चन क्या है। In compound C H triple bond C single bond C double bond C double bond C single bond C, ये कंपाउंड दे दिया है और बोल रहा है भैया इसमें बताइए हाइब्रिडाइजेशन किसकी hybridisation? The hybridisation of carbon 3 और कार्बन 4। तीसरे नंबर के कार्बन और चौथे नंबर के कार्बन की हाइब्रिडाइजेशन क्या होगी ये मांग रहा है। मैं एक बात बोलूं आपको, शानदार बात बोलूंगा कि सर अगर आपको याद हो तो मैंने ये चैप्टर नंबर 4 में आपको सिखाया है केमिकल बॉन्डिंग में। सर क्या सिखाया था मैंने केमिकल बॉन्डिंग में? आपको ये चीज सिखाई थी। क्या सिखाई थी सर केमिकल बॉन्डिंग में? केमिकल बॉन्डिंग में मैंने आपको ये चीज सिखाई थी कि कभी भी किसी कार्बन की हाइब्रिडाइजेशन निकालनी है तो कैसे निकालोगे। आ जाओ, वो शॉर्ट ट्रिक याद है? कार्बन के पास देखो आप सिग्मा बॉन्ड कितने हैं, क्या देखो सिग्मा बॉन्ड। अगर कार्बन के पास 4 सिग्मा बॉन्ड हुए तो हाइब्रिडाइजेशन थी sp3, बिल्कुल। अगर कार्बन के पास 3 सिग्मा बॉन्ड है तो हाइब्रिडाइजेशन थी sp2। अगर कार्बन के पास 2 सिग्मा बॉन्ड है तो हाइब्रिडाइजेशन थी sp। क्या हाइब्रिडाइजेशन थी सर? sp। कोई तकलीफ, कोई दुख? अगर किसी भी कार्बन के पास 4 सिग्मा बॉन्ड तो sp3, 3 सिग्मा बॉन्ड तो sp2 और 2 सिग्मा बॉन्ड तो sp। बिल्कुल मजेदार और शानदार। ठीक है, बढ़े आगे, आगे बढ़े, अब आ जाओ सर। सिग्मा बॉन्ड मतलब बेटा सिंगल बॉन्ड। अगर कहीं पर सिंगल बॉन्ड है तो वो क्या कहलाता है? Sigma bond. अगर कहीं पर डबल बॉन्ड है, क्या है सर जी? डबल बॉन्ड, तो एक होता है सिग्मा बॉन्ड और एक होता है अपना पाई बॉन्ड, समझ रहे हैं? और अगर कहीं पर ट्रिपल बॉन्ड है, ओहो, तो सर इसमें होता है एक सिग्मा और 2 पाई। बस इस बात को आप याद रख लो, आप जंग जीत जाओगे। फटाफट पहले इसको नोट डाउन करो और फिर देखते हैं अपन। जल्दी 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 जल्दी।
फटाफट। अरे हो जाएगा, टेंशन नहीं लिया करो। टेंशन लोगे ना तो फिर और दिक्कत में जाओगे, टेंशन लोगे तो और दिक्कत में जाओगे, फिर मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा भाई, मैं कुछ भी नहीं कर पाऊंगा। तो ये बात याद रखनी है बिल्कुल। चलो डन, बढ़े आगे। क्या बोलते, क्या बोलते, जल्दी बोलो। चलो आगे बढ़े हैं क्या? चलिए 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 चलिए, हटाओ सारी चीज, ठीक है। अब बस इस क्वेश्चन को देखो सर, ये रहा कार्बन थ्री, तो देखो एक सिंगल बॉन्ड, एक सिग्मा, एक सिग्मा, एक सिग्मा, एक पाई। मैं तो कहता हूं कार्बन पे बताओ कितने सिग्मा है। इस कार्बन पे सिग्मा कितने हैं? एक दो तीन, तीन सिग्मा, और तीन सिग्मा मतलब S P two, S P two. Hybridization क्या हो गई? एस पी टू, मतलब थर्ड कार्बन के एस पी टू है, एस पी टू, एस पी टू। क्या बोलते हैं सर? सर दो ऑप्शन मिल गए, S P two, S P two. अब क्या करें, आगे बढ़ेंगे, कहीं तो आगे बढ़ना पड़ेगा तभी मजा आएगा। अब देखो सर फोर्थ कार्बन, अब देखो रे देखो फोर्थ कार्बन, देखो फोर्थ कार्बन, ठीक है। फोर्थ कार्बन पे अगर ध्यान से देखें तो एक सिग्मा इस साइड है, एक सिग्मा इधर, एक पाई, यही होगा कि नहीं होगा? तो इस कार्बन पे कितने सिग्मा है? एक दो, तो इस कार्बन पे है दो सिग्मा, और दो सिग्मा मतलब हाइब्रिडाइजेशन एसपी, दो सिग्मा मतलब हाइब्रिडाइजेशन एसपी। क्या हाइब्रिडाइजेशन है? एसपी। तो भैया कार्बन नंबर फोर की हाइब्रिडाइजेशन क्या है? एसपी, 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 ये नहीं होगा। ओ सर जी शुरुआत में ही आलू आया है, शुरुआत में ही आलू क्वेश्चन आया है, आलू आ गया भैया, आलू आ गया भैया, या अनारकली भी बोल सकते थे। ठीक है भैया, डन डन डन। क्वेश्चन वन का आंसर है ए। जल्दी स्क्रीनशॉट, जल्दी स्क्रीनशॉट, जल्दी फटाफट फटाफट फटाफट, थोड़ा तेज चलाएंगे हाथ, तेज चलाएंगे। हो गया? चलो। ओ बाबा रे बाबा, the correct IUPAC name of the compound. ठीक है भैया, iupac लिखना है, आ जाओ। iupac के लिए हमेशा स्ट्रक्चर ड्रॉ करो पहले, ठीक है भैया। मुझसे पहले आंसर देने की कोशिश करो तभी मजा आएगा। अब भैया जितने भी डॉट्स होते हैं हर एक कार्बन को रिप्रेजेंट करता है, ये सब एक एक कार्बन है।
और एक डबल बॉन्ड भी है यहां पे। हम्म मैं तो कहता हूं इसको पकड़ो, इसको पकड़ो, खींच दो, इसको पकड़ो, इसको पकड़ो, खींच दो, खींच दो, खींच दो। क्या हो जाएगा? पहला कार्बन, उसके बगल में ये दूसरा कार्बन, उसके बगल में ये तीसरा कार्बन, कौन सा ये, फिर चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, पांचवा, छठा, सातवां, ये देखो आ गया, पहला, दूसरा, तीसरा, तीसरे पे एक ऊपर ब्रांचिंग दिख रही है ये, फिर चौथे पे और पांचवे पे डबल बॉन्ड है, ये लो, फिर छठा और सातवां ऐसे ही है, फिर ये जो ये वाला है इससे यहां पर नीचे गाड़ी गई है, ये गई गाड़ी, ये नीचे आ गया, फिर बराबर वही चीज जो ऊपर हुई है ना वही चीज, यहां पर एक कार्बन, यहां एक कार्बन, सेम पूरा फॉर्मेट, एक कार्बन, दूसरा कार्बन, तीसरा कार्बन, चौथा कार्बन, ये ये पूरी लाइन बना दी मैंने। तो ये कार्बन, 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 ये। अब भैया हमारा रूल पहले ये बोलता है हमें लॉन्गेस्ट चेन लेनी है। क्या लेनी है? लॉन्गेस्ट चेन। भैया मुझे एक लॉन्गेस्ट चेन दिख रही है, दिखाऊं? देखो ये यहां से ये चेन चली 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 चली, ओ चली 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 चली, ये चेन देखो, ये सबसे लॉन्गेस्ट चेन देखी मुझे। क्यों सर ऐसा क्यों? एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस, दस कार्बन इस चेन में आ रहे हैं, इसलिए यही चेन लूंगा लॉन्गेस्ट। ठीक है, अब बात ये आती है सर मैं काउंटिंग कहां से करूं, वन टू नंबर कहां से दूं, यहां से दूं कि वहां से दूं? मैंने कहा ठीक है जहां से डबल बॉन्ड जल्दी आ जाए, यहां से देखो ऊपर से वन टू थ्री फोर, देखो फोर पे डबल बॉन्ड आ गया, यही है ना डबल बॉन्ड, five six seven eight nine ten, कोई दिक्कत? तो दस कार्बन है भैया। तो डेक कौन से नंबर पे डबल बॉन्ड है सर? चौथे नंबर पे, फोर इन, ये आएगा सर डेक फोर इन। ठीक है, अब कुछ ब्रांचिंग लगी हुई है, देखिए फाइव नंबर और सिक्स नंबर पे दो दो कार्बन की ब्रांचिंग है। दो दो कार्बन की ब्रांचिंग को क्या कहते हैं सर? दो कार्बन की ब्रांचिंग को कहा जाता है इथाइल, एक कार्बन की ब्रांचिंग को कहा जाता है मिथाइल। और सर बड़े भाई का नाम पहले आएगा, अल्फाबेटिकल ऑर्डर में इथाइल पहले आता है, इसीलिए पहले इसको लिखेंगे फिर मिथाइल को लिखेंगे, तो बाद में मिथाइल आएगा। मिथाइल कितना है? Three methyl, three methyl dec four ene. अब आगे आ जाओ, क्या आ जाएगा? फाइव सिक्स, फाइव सिक्स डाई इथाइल और three methyl decane, dec four ene, ये आएगा भैया, ये आएगा भैया, ये आएगा, देख लो एक बार, ये सही आंसर है, 101% ये सही आंसर है मेरे हिसाब से तो यही है भाई, बाकी आप लोग को क्या लग रहा है पता नहीं। देखो भैया चेक करते हैं अब, आ जाओ। फाइव सिक्स डाइथाइल ठीक है, लेकिन एट पे मिथाइल नहीं है यार। उनने क्या करा है, नीचे से काउंट करा है, यहां से एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस, यहां से काउंट करने में एक दो तीन चार पांच छह तो ठीक है, छठे पे डबल बॉन्ड आता और आठवें पे ये आता, तो इसको तो नहीं ले पाएंगे, हमारे रूल्स टूट जाएंगे। छह ब्यूटाइल जैसा तो कुछ भी नहीं है, और ये देखिए ट्राइथिलीन तो कुछ भी नहीं है। सर सी देखो, सी देखो मैच करेगा, सी देखो मैच करेगा रे, मैच करेगा बिल्कुल, देखो रे ये देखो five six diethyl three methyl dec four ene, dec four ene, yes sir. Question number six का, सॉरी सेकंड का आंसर है कूट chemistry. भैया मुझसे पहले किसका हो गया था ये बता दो, मुझसे पहले किसका हो गया था, हाथ ऊपर कर दो पहले एक बार, जल्दी जल्दी जल्दी। मुझसे पहले किस किसका हो गया था भैया? मेरा तो हो गया था, मैं तो बहुत जल्दी कर लेता हूं, ठीक है डन, कोई दिक्कत तो नहीं। चलिए सर, बिल्कुल सर, तो आगे बढ़ते हैं और मजेदार देखते हैं आगे और क्या है, ठीक है डन। चलो बढ़ जाए आगे पक्का। चलिए सर ये लीजिए sir, sir IUPAC name of neopentane, IUPAC name of neopentane. चलो पहले तो नियोपेंटेन का स्ट्रक्चर बना लो सर, क्वाटरनरी स्ट्रक्चर बनेगा, बहुत शानदार स्ट्रक्चर बनता है नियोपेंटेन का। ये देखिए, ये देखिए हमारा नियोपेंटेन, ये देखिए ये होता है। तो सर आप कहीं से भी आप चेन ले लो, ये ले ली चेन, काउंटिंग कर लो कहीं से भी, वन टू थ्री, तो टू पे क्या लगा है, दो बार मिथाइल लगे, तो टू कॉमा टू डाईमिथाइल, और तीन कार्बन को क्या कहते हैं, प्रोपेन, तो two two dimethyl propane, two two dimethyl propane. कोई तकलीफ? ये देखिए sir two two dimethyl propane, बिल्कुल। तो भैया लो ब्यूटीफुल भी आ गया, अभी ए आया था फिर सी आया था, अब बी आ गया, कोई दिक्कत नहीं है। जल्दी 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 नियोपेंटेन फटाफट नोट डाउन करेंगे सर। स्ट्रक्चर याद रखना है क्वेश्चन नंबर थर्ड का, स्ट्रक्चर याद रखना है क्वेश्चन नंबर थर्ड का, जल्दी जल्दी जल्दी।
चलिए ले लिया स्क्रीनशॉट, कोई दिक्कत की बात तो नहीं है, बढ़िया। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर, मजा आएगा सर। देखिए सर टेंशन नहीं लेना है, टेंशन लोगे तो दिक्कत हो जाएगी, ठीक है, बढ़िया तरीके से। चलो इसको अपन क्या करते हैं, पहले बनाने की कोशिश करते हैं। ये नाइट्रोजन, ये जुड़ा है सी टू एच फाइव और इससे दो जुड़े हुए अपने मिथाइल ग्रुप, ये एक, ये एक। सर इसकी नेमिंग पे थोड़ा ध्यान देना, इसकी नेमिंग पे थोड़ा ध्यान देना। सर नाइट्रोजन जो होता है वो अमीन ग्रुप कहलाता है। क्या ग्रुप कहलाता है? अमीन, ठीक है। अब भैया ये क्या होता है, ये नाइट्रोजन जाता है इस वाले के साथ। क्यों सर इसके साथ क्यों गया? क्योंकि ये बड़ा ग्रुप है। क्या है? बड़ा ग्रुप। अगर ये दोनों यहां नहीं होते तो दोनों जगह पे हाइड्रोजन होते, और हाइड्रोजन होते तो फिर ये बन जाता है एन एच टू, और एन एच टू मतलब होता है अमाइन। क्या होता है सर जी? अमाइन। तो भैया कितना है? इथाइल अमाइन। क्या हो जाएगा? इथाइल अमाइन। नहीं सर, इथेन अमाइन। क्या हो गया? इथेन अमाइन। अब अगर आप ध्यान से देखो तो एक इस एन पे मिथाइल लगाए और एक इस एन पे मिथाइल लगाए, तो भैया एन एन पोजीशन लिखेंगे अपन, N N dimethyl, N N dimethyl ethane amine, यह बात याद रखनी है, N N dimethyl ethane amine. बिल्कुल, ये देखिए सर डाइमिथाइल तो दिया, लेकिन एन एन पोजीशन भी तो बताना है कहां पर है। बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। देखिए क्या बोलते हो, डी फॉर ढोकला। क्या बोलती पब्लिक? डी फॉर ढोकला, एकदम ढोकला, शानदार वाला ढोकला, कोई दिक्कत नहीं है। ये लीजिए सर, ढोकला ढोकला हो गया। N N di methyl ethane amine, क्या बोलती पब्लिक? क्वेश्चन नंबर फोर भी कंप्लीट हो गया, क्वेश्चन नंबर फोर भी कंप्लीट हो गया, शानदार तरीके से, मजेदार तरीके से। चलो आगे बढ़े, बढ़िया है आगे। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखने वाले, क्या देखने वाले? क्वेश्चन नंबर फिफ्थ हटाऊं पक्का? चलो ये देखिए सर, ये भी देखो iupac है तो इसको बनाना पड़ेगा। हम्म, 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 हम्म। ये देखो, ठीक है। अब सर हमने हमेशा बोला है कि आपकी लॉन्गेस्ट चेन ऐसी होनी चाहिए जिसमें अपने फंक्शनल ग्रुप भी आए। क्या है सर? फंक्शनल ग्रुप भी आए। ठीक है सर, बिल्कुल सही बात कही आपने, फंक्शनल ग्रुप आने चाहिए, आने चाहिए बिल्कुल। तो सर अगर मैं देखूं, इसको मैं बनाने की कोशिश करूं तो देखो जरा, मैं इसको देखिए कुछ चेंजेस नहीं कर रहा हूं, ये कर दिया मैंने, दिख रहा है आपको। अब मैं इसको ड्रॉ करने जा रहा हूं। ये एक कार्बन, फिर कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड, एक OH नीचे, एक OH नीचे, फिर आ, देखा जाए तो एक कार्बन यहां पर है, ये देखिए CH3 होगा, एक कार्बन यहां पर है CH2 होगा, और फिर एक कार्बन ऊपर है, ये वाला CH3 होगा। ये आपका डायग्राम होगा। अगर इस डायग्राम को देखें तो भैया स्ट्रेट चेन बनानी है। अब स्ट्रेट चेन बनाने के लिए इसको अपन बगल में रख लें, यहां से हटा के यहां रख लें, ठीक है रख लो। इनको भी बोलो नीचे आ जाओ, ऊपर क्या घूमने जा रहे हो क्या कहीं। ये देखो, ये मैंने सिंपल डायग्राम कर लिया। अगर सिंपल कर लिया तो भैया अब तो इसका नाम लिखना बहुत आसान हो गया। ये वन टू थ्री फोर फाइव। कुछ लोग का डाउट होगा वहां से काउंटिंग क्यों नहीं करी, क्योंकि यहां से डबल बॉन्ड पास में आ रहा था। जी हां, कितने कार्बन हो गए सर? पांच। तो पेंट। सेकंड नंबर पे अगर देखा जाए तो क्या लगा हुआ है? डबल बॉन्ड, तो pent two ene, pent two ene, ene पूरा लिख लो, ठीक है। अब फंक्शनल ग्रुप कौन कौन से नंबर पे? सेकंड और थर्ड पे कौन लगा है? OH लगा है सर, OH। तो फिर आएगा टू कॉमा थ्री। कितनी बार लगा है सर जी? दो बार, डाई, और क्या लिखते हैं? ऑल। ये आएगा sir answer, pent two ene two three di ol. Clear है? अब एक एक करके चेक करो, आओ जल्दी जल्दी आओ। सर ब्यूट तो कहीं से नहीं है, पेंट ये टू मिथाइल भी कुछ नहीं है और हेक्स भी नहीं है sir. Pent two ene two three diol, pent two ene two three diol. बताइए कोई तकलीफ, कोई दुख, कोई दर्द? मेरे हिसाब से तो नहीं होगा। तो भैया B for beautiful answer, B for beautiful answer, ठीक है। एक बार क्लियर कर रहा हूं, देखो, और एक क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट लो जल्दी। चलिए कर लिया स्क्रीनशॉट, कोई दिक्कत की बात तो नहीं है, बढ़िया डन, एक तरफा। चलो आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कहता है? सब बढ़िया ही कहेगा, कुछ अच्छा ही कह रहा होगा अपने लिए, बढ़िया चीज। हमने कहा ठीक है सर बता दो क्या है। The incorrect IUPAC name is, incorrect कह रहा है इन चारों में से इनकरेक्ट iupac नेम कौन सा होगा, मतलब गलत कौन सा लिखा है। हमने कहा ठीक है सर एक एक करके चेक कर लेते हैं, बिल्कुल बिंदास तरीके से। मैं कहता हूं पहले लास्ट से देखते हैं सर, है ना सर। अगर लास्ट से अपन देखें तो अगर आप देखिए ये अपनी चेन होनी चाहिए, चेन में कितने कार्बन दिख रहे हैं? एक, दो, तीन, चार। तो ब्यूटेन तो आंसर होना चाहिए भैया, ये रहा ब्यूटेन। अब काउंटिंग कहां से करेंगे ये देखो, तो भैया बड़ा कौन है? बड़ा है ब्रोमीन, बड़ा है ब्रोमीन, तो उसके साइड से छोटा नंबर आना चाहिए, तो वन टू थ्री फोर, तो भैया टू पे ब्रोमो ये, थ्री पे क्लोरो ये, मतलब ये वाला तो सही है सर जी, सिक्स डी वाला तो सही है, अरे ये एक नंबर बोले तो झकास वाला, डी वाला तो करेक्ट है सर। सर मानना पड़ेगा, देखना पड़ेगा एकदम, डी वाला करेक्ट है, करेक्ट है, करेक्ट है, ठीक है सर, तो डी करेक्ट हो गया, मान लिया मैंने आपकी बात। अब आगे, आगे क्या जाएगा? सी वाला, सी वाले को थोड़ा इधर ले आओ, तो मतलब भैया सी वाला भी देखना पड़ेगा। फिर यहां पर क्या लगा है? सी एच और एक सी एच थ्री इधर और एक सी एच थ्री इधर, ये स्ट्रक्चर है सर। तो अगर इसको बनाएं ये होगा, अगर ये होगा तो फिर नंबरिंग कहां से करेंगे ये बताओ सर। मेरे हिसाब से तो यहां से करना चाहिए, वन टू थ्री फोर फाइव, क्योंकि सर यहां से डबल बॉन्ड को, ट्रिपल बॉन्ड को ज्यादा अच्छा नंबर मिलेगा। फोर पे क्या लगा है? मिथाइल लगा हुआ है। चलिए सर, तो नाम हो जाएगा फोर मिथाइल। कितने कार्बन है? पांच, पेंट, और उसके बाद भैया सेकंड नंबर पे लगा हुआ है आइन, तो पेंट टू आइन, ये होना चाहिए मेरा नाम, मेरे को ऐसा लगता है। आप चेक करो, four methyl pent two yne, yes, मतलब ये भी सही है, ये भी सही है सर। ओके, मतलब सर खेल होगा ए या बी में, खेल होगा ए या बी में, मैंने कहा बिल्कुल सही है। चलो पहले इतना देख लो, पहले इतना देखो, फिर ए और बी में निकालते हैं। सर या तो आंसर अनारकली है या तो आंसर ब्यूटीफुल है। अब देखते चलिए, अब बारी सेकंड वाले की, अब बारी किसकी? सेकंड वाले की बारी। चलो भाई सेकंड वाले की, सेकंड वाला, सेकंड वाला ये रहा, C H three C H, नीचे C H three C H, ये जो इसको साथ में लिख दूं सी टू एच फाइव, हाँ सर लिख सकते हो, और फिर सी एच थ्री। चलो करो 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 सर, चेन बनाएंगे। देखो अगर ऊपर वाली चेन लूं तो एक दो तीन चार, लेकिन अगर ऐसे ले लूं तो एक दो तीन चार पांच। ओ my God sir, और आपने हमें पढ़ाया था पहला रूल यही होता है लॉन्गेस्ट चेन। ओके ओके, आप देखिए सर यही तो हम कह रहे थे। काउंटिंग करेंगे यहीं से, वन टू थ्री फोर फाइव, क्योंकि दो कार्बन है, तो पांच कार्बन की चेन को कहते हैं pentane. Very good sir, pentane. और अगर देखें तो टू और थ्री पे मिथाइल लगाए तो क्या हो जाएगा, टू कॉमा थ्री डाईमिथाइल।
क्या हो जाएगा? Two comma three dimethyl pentane. Check कर लो, two comma three dimethyl pentane. ओ सर ये भी सही है, मतलब यही है सर आंसर, ए वाला नाम गलत होगा। लेकिन सर ऐसे कैसे बोल सकते हैं, हो सकता है क्वेश्चन गलत हो। चेक करते हैं पहले। बढ़िया, मतलब सर ब्यूटीफुल भी नहीं है, या तो अनारकली है या तो फिर कोई नहीं है। चलो जल्दी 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 मेरे साथ देखते चलो बिल्कुल भाई, इसको क्लियर कर दूं। ओके चलिए सर आगे बढ़ेंगे, कहां बढ़ेंगे? आगे बढ़ेंगे, आगे आ जाओ, आगे बढ़ेंगे। चलिए लास्ट, लास्ट नहीं सर, कहने का मतलब है वो ऊपर वाला क्या बोलता है, C H three C double bond O और C H C H three C H three. ये देखो, देखा सर? अगर देखो तो मैं तो कहता हूं स्ट्रेट चेन ले लो, चार कार्बन है वो कहीं से भी वैसे ही मिलेंगे, ठीक है। अब सर काउंटिंग होगी। अब भैया पब्लिक ये बोलती है सर यहां से करें कि यहां से करें, क्योंकि सर अगर हम यहां से करेंगे तो मिथाइल को सेकंड नंबर मिल जाएगा, लेकिन यहां से करेंगे तो मिथाइल को एक दो तीसरा नंबर मिलेगा, छोटा नंबर देना है। मैंने कहा भैया कक्का जी बैठे हैं, कौन है ये सर? इसको कहते हैं फंक्शनल ग्रुप, सबसे छोटा नंबर इन्हीं को देना है। ओके सर फिर तो यहीं से काउंटिंग होगी, वन टू थ्री फोर। मैंने कहा बहुत बढ़िया। तो अगर आप देखो तो थर्ड पे क्या लगा है? मिथाइल, तो थ्री मिथाइल, कितने कार्बन है? ब्यूटेन टू ओन। सर ये होगा, सर ये आंसर होगा। अब अपन चेक करते हैं सर जी थ्री मिथाइल है ना, इसने शायद गलत लिखा है। हाँ गलत लिखा है sir, two methyl butane three one, और होना चाहिए three methyl butane two one, इसीलिए आंसर है ए फॉर अनारकली। कहा था ना मैंने, ए फॉर अनारकली, कहा था ना ए फॉर अनारकली। क्या बोलती पब्लिक? ए फॉर अनारकली। बिल्कुल शानदार आंसर था, एक तरफा, कोई दिक्कत की बात ही यहां तक नहीं थी। जल्दी बता दो फिर अपन आगे बढ़ते हैं। अरे मजेदार तरीके से आगे बढ़ेंगे, टेंशन क्यों लेते हो? टेंशन नहीं लेना है, बस बिल्कुल चलते चलना है, कहीं नहीं रुकेंगे, कहीं नहीं थमेंगे। चलो हाँ ये भी बढ़िया चीज है। देखो, the bond order of individual carbon carbon bonds in benzene is. भैया बेंजीन सब जानते हो कि नहीं जानते हो? हाँ सर जानते हैं, आपने पढ़ाया हुआ है। ऐसी होती है बेंजीन। बेंजीन में ऑल्टरनेट डबल बॉन्ड होते हैं। तो अगर आप कार्बन कार्बन की बात करें, जैसे मैं अगर लिख दूं, जैसे देखो हम्म, अगर मैं इसको लिखूं, ये carbon 1, carbon 2, carbon 3, carbon 4, carbon 5 और कार्बन 6, ठीक है। अगर कोई मुझसे, मुझसे पूछे कार्बन 1 और कार्बन 2 के बीच में कौन सा बॉन्ड है, तो सर जी मैं कहूँगा सिंगल बॉन्ड। क्या कहूँगा मैं? Single bond. अगर मोई कोई, कोई मुझसे पूछे 3 और 4 के बीच में कौन सा बॉन्ड है, कार्बन 3 और कार्बन 4, तो मैं कहूँगा भैया सिंगल बॉन्ड। अगर कोई मुझसे पूछे कार्बन 5 और 6 के बीच में कौन सा बॉन्ड है, तो मैं कहूँगा भैया फिर से सिंगल बॉन्ड। लेकिन अगर मुझसे कोई पूछे कि कार्बन 2 और कार्बन 3 के बीच में कौन सा बॉन्ड है, तो मैं कहूँगा भैया डबल बॉन्ड। कोई मुझसे पूछे कार्बन 4 और कार्बन 5 के बीच में कौन सा बॉन्ड है, तो मैं फिर से कहूँगा भैया डबल बॉन्ड। कोई मुझसे पूछे कार्बन 6 और कार्बन 1 के बीच में कौन सा बॉन्ड है, तो मैं फिर से कहूँगा क्या सर जी, डबल बॉन्ड। मतलब यहाँ पर ऐसा हो रहा है, एक सिंगल बॉन्ड आता है, फिर एक डबल बॉन्ड आता है, फिर एक सिंगल बॉन्ड आता है, फिर एक डबल बॉन्ड आता है, फिर एक सिंगल बॉन्ड आता है, फिर एक कौन सा बॉन्ड आता है, डबल बॉन्ड आता है। मतलब यहाँ पर बात को समझने की कोशिश करना, क्या कहना चाह रहा हूँ मैं, कहना यह चाह रहा था कि इसने यही पूछा, the bond order of individual carbon carbon bond in benzene is, carbon carbon के बीच में बॉन्ड कौन से होते हैं। तो भैया याद रखना, सिंपल सी बात होती है कि यहाँ पर हमारे पास होते हैं बिटवीन ए, ए तो नहीं होता वन बॉन्ड, सब में वन है क्या? नहीं है। सब में क्या सेकंड बॉन्ड, बॉन्ड ऑर्डर 2 है क्या? नहीं। वो कह रहा है बिटवीन 1 एंड 2, क्या 1 और 2 का बॉन्ड ऑर्डर होता है क्या, या फिर 1 एंड 2 ऑल्टरनेटिवली? ऑल्टरनेटिवली बताओ जल्दी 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 आंसर चाहिए भैया, इतना तो बनना चाहिए। इन दोनों में से यह कोई आंसर या तो कूट है या तो ढोकला है, क्या है भैया जल्दी बोल लो, बताओगे कि नहीं बताओगे? सर आपने जिस हिसाब से हमें समझाया कि 3 जगह सिंगल है, 3 जगह डबल है, तो हमारे हिसाब से तो बिटवीन 1 एंड 2 ऑल्टरनेटिवली होना चाहिए, लेकिन बेटा ऐसा नहीं होता। क्या तुम्हें याद है जब अपन ने फोर्थ चैप्टर पढ़ा था तो मैंने कहा था भैया इस बेंजीन को मैंने एक मशीन में डाला, तो उसने यह बताया कि कार्बन 1 और 2 के बीच की बॉन्ड लेंथ, कार्बन 2 और 3 की बॉन्ड लेंथ, कार्बन 3 और 4 के बीच की बॉन्ड लेंथ, 4 से 5 और 5 से 6 की बॉन्ड लेंथ, सबकी बॉन्ड लेंथ बराबर थी। भैया सबकी बॉन्ड लेंथ कैसी थी? सेम। तो मतलब यह बात भी कंफर्म होगी कि हर कार्बन से कार्बन के बीच में बॉन्ड ऑर्डर भी सेम होगा।
बॉन्ड ऑर्डर भी क्या होगा, सेम होगा। अब भैया यहाँ आप आधों में तो आपको सिंगल दिख रहा है और आधे में आपको डबल दिख रहा है, तो ये तो नहीं हो सकता। तो ये दिखता है लेकिन होता नहीं है, क्योंकि हमने जब चेक किया था तो हमने ये कहा था नंबर ऑफ बॉन्ड्स कितने बन रहे हैं, हमने निकाला था रेजोनेंस हाइब्रिड, याद करो हमने मेन रेजोनेंस हाइब्रिड निकाला था, और जिसका स्ट्रक्चर कैसा होता है, ऐसा नहीं, जिसका स्ट्रक्चर होता है कुछ ऐसा। अब कहां दिख रहा है आपको कि तीन डबल बॉन्ड है और तीन सिंगल बॉन्ड है, इस तरीके का स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। तो रेजोनेंस हाइब्रिड क्या था, टोटल नंबर ऑफ बॉन्ड कितने आ रहे हैं सर जी, हमारे पास तीन डबल बॉन्ड है तो छह और तीन नौ, टोटल नंबर ऑफ बॉन्ड्स हमारे पास है नौ। कितने लोग शेयर कर रहे हैं सर जी, छह कार्बन शेयर कर रहे हैं। तो सर जब सॉल्व करेंगे तो बॉन्ड ऑर्डर आएगी 1.5 और 1.5 आएगी सबके बीच में, तब जाके सबकी बॉन्ड लेंथ और बॉन्ड ऑर्डर सेम होगा और आंसर होगा C, between one and two, between one and two. ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बच्चे बहुत जल्दी में डी को आंसर लॉक करके आते हैं, लेकिन डी गलत है। आपको दिखता है कि alternative single and double bond होते हैं, लेकिन एक्चुअल में भैया सबकी बॉन्ड लेंथ भी सेम होती है, सबका बॉन्ड ऑर्डर भी सेम होता है, और वो कितना होता है 1.5। इसीलिए स्ट्रक्चर ऐसा बनता है कि भैया आप देख लो, आप समझ जाओ, सब जगह डबल बॉन्ड भी है, सब जगह सिंगल बॉन्ड भी है। तो आंसर है भैया सी, सी सी सी, ये बढ़िया आंसर है। सी फॉर कूट, कूट आंसर, सी फॉर कूट आंसर। क्या बोलती पब्लिक, जल्दी बताइए भैया, पब्लिक क्या बोलती है? बहुत शानदार क्वेश्चन में से एक था, जल्दी नोट डाउन करिए सर। इसको लगा डाला तो लाइव जिंगा लाला, जल्दी हो गया, डन। चले question number eight, okay. Electromeric effect याद आया क्या है? The electromeric effect in organic compound is a temporary effect, permanent effect, another name of inductive effect और नन ऑफ दीज। पहली बात तो इंडक्टिव इफेक्ट अलग था तो उसका तो कोई नाम नहीं है, कोई नाम नहीं है। पहले इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट याद है क्या नहीं है? हाँ सर याद तो है थोड़ा थोड़ा। मान लो सर ऐसा कुछ था, ठीक है। अब इस पे कोई अटैकिंग रिएजेंट आ रहा था, मान लो Cl आ गया, ये अटैकिंग रिएजेंट है।
ये क्या है? अटैकिंग रिएजेंट, जो क्या करने आया? अटैक करने आया Cl माइनस। अब सर ये क्या करता है, किसी एक कार्बन पे अटैक करेगा, लेकिन उसके लिए कार्बन के ऊपर या तो पॉजिटिव या नेगेटिव चार्ज कुछ होना चाहिए। तो अब कार्बन क्या करता है, कहता है भैया वो सामने वाला अटैक करने वाला आ गया है, तो अब अपन को थोड़ा सा काम करना पड़ेगा। अभी तक कुछ भी नहीं था, अभी तक तो बढ़िया रह रहे थे, जिंदगी चल रही थी, कोई दिक्कत की बात नहीं है। लेकिन उनने कहा यार वो अटैकिंग रिएजेंट आ गया, कुछ करना पड़ेगा, देखना पड़ेगा। तो कार्बन कहता है कि एक काम करो, ये जो डबल बॉन्ड है तू रख ले, या फिर वो कहता है नहीं तू रख ले। अच्छा ये ऐसा क्यों कह रहा है तू रख ले तू रख ले, क्योंकि दोनों की बराबर पोलैरिटी है, इसके पास भी दो हाइड्रोजन, इसके पास। तो उसने कहा भैया तू रख ले, एक काम कर तू ले ले ले। तो जैसे ही इसने इसको दिया तो ये कौन सा चार्ज का हो जाएगा, नेगेटिव, और ये वाला कैसा हो जाएगा, पॉजिटिव। अब जाके ये अटैकिंग रिएजेंट क्या करेगा, किसी ना किसी व्यक्ति पे अटैक कर लेगा और रिएक्शन को प्रोसीड कर लेगा। तो पहले नहीं था, और इसी इफेक्ट को अपन कहते हैं इंडक्टिव इफेक्ट। ये जो आया ना, इसने बॉन्ड को शिफ्ट किया, अटैकिंग रिएजेंट को पाथ दे रहा है कि आओ हमसे रिएक्ट करो, तो ये जो प्रोसेस हुआ इसी को अपन कहते हैं इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट। क्या कहते हैं, इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट। और एक बात समझना, पहले नहीं था, पहले तो सुखी से अपना जीवन व्यतीत कर रहे थे, कोई दिक्कत की बात नहीं है, जब तक कौन नहीं आया अटैकिंग रिएजेंट। तो जब अटैकिंग रिएजेंट आया तो इनने एक टेम्परेरी अपने अंदर इफेक्ट लेके आए, जिसको अपन क्या कहते हैं इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट, जिससे ये रिएक्शन प्रोसीड हो पाएगी। इसीलिए हम कहते हैं कि थोड़ी देर के लिए आने को क्या कहा जाता है, टेम्पररी इफेक्ट। क्या कहा जाता है, temporary effect. Permanent inductive effect होता है। ये जो इंडक्टिव इफेक्ट होता है ना, ये परमानेंट होता है। तो ये भी नहीं, ये भी नहीं। तो आ जाओ भैया, ए फॉर हाँ आलू गोभी। लो भैया आलू की सब्जी आप सबको पसंद है ही, काफी बार बनाते रहते हैं अपन अपनी लाइव क्लास में और रिकॉर्डेड क्लास में। तो ये बन गई भैया आलू। जल्दी जल्दी, पता है स्क्रीनशॉट लेते चला करो, कोई भी चीज छोड़ा मत करा करो। अगर छोड़ोगे ना तो आपको दिक्कत आएगी बहुत ज्यादा, छोड़ोगे तो आपको दिक्कत आएगी सर, बिल्कुल दिक्कत आएगी। जल्दी नोट डाउन कर लो, जल्दी नोट डाउन कर लो, जल्दी। हो गया क्वेश्चन नंबर एट खत्म, ठीक है सर, तो आगे बढ़े। हाँ क्वेश्चन नंबर नाइन, हाइब्रिडाइजेशन। गजब गजब, चैप्टर नंबर फोर से ही आ रही है सारी चीजें। पढ़ाया ना वहां पर हाइब्रिडाइजेशन, बिल्कुल सर, एक तरफा अभी कुछ दिनों पहले हुआ था, राइट, मजेदार। Hybridization in CH3, free radical दिया है भाई, फिर CH3 पॉजिटिव कार्बोकेटाइन और CH3 माइनस, ठीक है। अब समझो सर, कार्बन के पास चार इलेक्ट्रॉन होते हैं, चार में से तीन तो उसने बॉन्ड बना रखे हैं, एक दो तीन, और एक ये सिंगल इलेक्ट्रॉन रखा है, ये ये फ्री रेडिकल दिख रहा है। इधर चलो, इसके पास कार्बन तीन तो उसने बॉन्ड बना रखे, एक दो तीन, और ऊपर एक इलेक्ट्रॉन था तो वो इलेक्ट्रॉन चला गया, चला गया तो उसके ऊपर कौन सा चार्ज आ गया सर? पॉजिटिव चार्ज। इसी को कहते हैं कार्बोकेटाइन। क्या कहते हैं सर जी? कार्बोकेटाइन। अब अगर मैं लास्ट वाले की बात करूं, किसकी बात करूं मैं? लास्ट वाले की, बस दो मिनट। तो ये कार्बन, कार्बन में देखा जाए तो कितने हाइड्रोजन है? तीन, पहला, दूसरा, तीसरा। कोई दिक्कत तो नहीं? पक्का कोई दिक्कत तो नहीं? कंफर्म? चलो अब अगर यहां पर देखें, ऑलरेडी इसके पास एक इलेक्ट्रॉन था, चार होते हैं, कितने होते रहे? चार होते हैं, पहला, दूसरा, तीसरा, तो चौथा भी तो कहीं से होगा, ये रहा चौथा। और भाई साहब ने एक चुरा लाया किसी का, देखो माइनस का मतलब क्या होता है, किसी का उठा लाया, ठीक है भाई ले आए, तो ये बन गया सर जी लोन पेयर। क्या बन गया? लोन पेयर। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत तो नहीं है? पक्का? ये बन गया अपना क्या? लोन पेयर। इसीलिए इसको अपन क्या कहते हैं? कार्ब एनायन। क्या कहते हैं? कार्ब एनायन। अब भैया मैंने आपको हाइब्रिडाइजेशन में क्या पढ़ाया था? सिग्मा बॉन्ड पकड़ो भैया, सिंगल बॉन्ड सिग्मा बॉन्ड होते हैं, एक दो तीन, फिर इधर पकड़ो, एक दो तीन, इधर पकड़ो, चलो इधर भी कितने सिग्मा बॉन्ड है? एक, एक दो तीन, साथ ही साथ एक लोन पेयर है। सर आपने पढ़ा था अगर आपके पास तीन सिग्मा बॉन्ड होते हैं तो हाइब्रिडाइजेशन क्या होती है? तीन, मतलब पहले लिख दो एस, एक हो गया, अब कितने पी आएंगे? दो ही बचे ना, तो भैया ये हो गई sp2। इधर आओ, कितने सिग्मा बॉन्ड है? तीन सिग्मा बॉन्ड है, तीन सिग्मा बॉन्ड है तो सेम क्या हो जाएगी? sp2, एक दो तीन, एक दो तीन, तीन सिग्मा हो गए। अब इधर क्या है सर? इधर है तीन सिग्मा प्लस एक लोन पेयर, तो तीन सिग्मा और एक लोन पेयर, तो भैया क्या हो जाएगा? तीन सिग्मा का sp2 और एक इसका, तो ये हो जाएगा sp3। सर ये बात याद रखना, अपन ने पढ़ा है जब एक लोन पेयर तीन सिग्मा होते तो हाइब्रिडाइजेशन होती है sp3। मिल गई सर, मिल गई भैया। इसकी कितनी है? sp2। कहां है रे? sp2, sp2, ये तो गए है ना। फिर पॉजिटिव वाले की sp2, sp2, sp3 आ गया, गया, और आखिरी वाला sp3। सर जी मतलब A is the right answer, A is the right answer, A for Anarkali. भैया ये बहुत जरूरी था, जिसको ये पता है काम हो जाएगा। जल्दी नोट डाउन कर लीजिए, जल्दी नोट डाउन कर लीजिए, जल्दी मजेदार तरीके से हो जाए तो बताइएगा, फिर आगे बढ़ते। सटासट क्वेश्चन नंबर नाइन यहां पर समाप्त। अच्छा था हाइब्रिडाइजेशन का क्वेश्चन, बढ़िया।
एक नंबर, एक नंबर, बिल्कुल कैसा, एक नंबर, एक नंबर। जल्दी स्क्रीनशॉट लो, लिया पक्का? चलो क्लियर करूं, ठीक है। हाँ भैया क्वेश्चन नंबर टेन, इंडक्टिव इफेक्ट। अच्छा इंडक्टिव इफेक्ट भी दो टाइप के होते थे, माइनस इंडक्टिव इफेक्ट और प्लस इंडक्टिव इफेक्ट। अब उस पर बात करने वाले हैं। चलो बताओ इसका आंसर। चलिए तो देखें, चलो मजा आएगा। सर सबसे पहली बात तो ये बताइए माइनस आई इफेक्ट कब होता है, क्या होता है, समझना इसको, सिंपल है। माइनस आई इफेक्ट जो था सर ये होता था इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप के वजह से। किसके वजह से? इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप के वजह से। जो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप होते हैं ना, जब वो प्रेजेंट होते हैं तब जाके आपको देखने को मिलता है कौन सा इफेक्ट, माइनस आई इफेक्ट। कौन सा इफेक्ट? माइनस आई इफेक्ट। तो माइनस आई इफेक्ट कब आएगा? जब इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप होगा। तो भैया जितना तगड़ा इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप होगा उतना तगड़ा माइनस आई इफेक्ट होगा। अब देखिए यहां पर अगर देखें तो सर बेंजीन, क्लोरीन, मिथॉक्सी और सबसे स्ट्रॉन्ग विड्रॉइंग ग्रुप जो है वो होता है नाइट्रो। अगर आपको याद हो तो मैंने आपको जब पढ़ाया था ये चैप्टर, तो इस चैप्टर में इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग और डोनेटिंग ग्रुप बताए थे और उसमें सबसे तगड़ा आपको विड्रॉइंग ग्रुप बताया था मैंने नाइट्रो ग्रुप। सर दो दो ऑक्सीजन होते हैं इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप, क्योंकि oxygen is very electronegative in nature, इसी वजह से ये बहुत तगड़े क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप होते हैं, जिसके चलते माइनस आई इफेक्ट मैक्सिमम होता है किसके अंदर, NO2 के साथ। माइनस आई इफेक्ट मैक्सिमम होता है किसके साथ, NO2 के साथ। हमने कहा बढ़िया सर, एक नंबर। कैसा सर? एक नंबर, बोले तो झकास तरीके से। चलो डन। चलिए सर अब देखते हैं आगे क्या बोलने वाले, मजा आएगा। क्वेश्चन नंबर टेन यहां पर समाप्त है। चलिए, the increasing order of stability of the following free radical is. अच्छा एक बात याद करना, क्या तुम्हें याद है मैंने तुम्हें क्या पढ़ाया था? फ्री रेडिकल, कार्बोकैटायन और कार्बेनायन, और इन सबकी मैंने आपको स्टेबिलिटी पढ़ाई थी। पढ़ाई थी क्या नहीं पढ़ाई थी? सबकी मैंने आपको स्टेबिलिटी ऑर्डर पढ़ाया था। क्या पढ़ाया था? Stability order. किस किस को याद है कि हमारे फ्री रेडिकल का स्टेबिलिटी ऑर्डर क्या था? किसका सर? फ्री रेडिकल का। तो भैया फ्री रेडिकल का जो स्टेबिलिटी ऑर्डर था, किसका सर? फ्री रेडिकल का जो हमारा स्टेबिलिटी ऑर्डर था वो क्या था सर जी? वो था टर्शरी, सेकेंडरी और प्राइमरी। था क्या नहीं था? बिल्कुल सर, मतलब उसके पास अगर टर्शरी जुड़ा है तो वो फ्री रेडिकल सबसे ज्यादा स्टेबल होगा, फिर सेकेंडरी और फिर प्राइमरी। तो ये बात याद रखनी है किसके लिए? फ्री रेडिकल के लिए। हमने कहा ठीक है सर, आपने बोल दिया, हमने मान लिया, कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन आगे क्या? और अगर सर, अगर बेंजीन वेंजीन आ जाए तो और मजेदार बात है, अगर बेंजीन वगैरह जुड़ी हो उसके साथ तो और मजेदार बात है। पता है क्यों? क्योंकि बेंजीन के होने से एक और फैक्टर आ जाता है, रेजोनेंस, और ये स्टेबिलिटी को और बढ़ा देता है, ये स्टेबिलिटी को और बढ़ा देता है। हम्म, ये क्या करता है? स्टेबिलिटी को और इंक्रीज कर देता है, और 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 एकदम ऊपर की तरफ। तो अगर बेंजीन आ गया तो रेजोनेंस के चलते स्टेबिलिटी और बढ़ जाती है, जाती है, जाती है, बिल्कुल। तो सर जी अगर स्टेबिलिटी बढ़ गई किसकी वजह से? रेजोनेंस की वजह से, तो बेंजीन के होने से। तो हम यही देखते हैं सबसे बढ़िया हम चाहते हैं क्या होना चाहिए। आपके पास क्या क्या कंपाउंड्स दिए हैं पहले देख लो। एक आपको यह दिया हुआ है सेकेंडरी वाला, सेकेंडरी फ्री रेडिकल, फिर आपको दिया हुआ है टर्शरी फ्री रेडिकल, फिर आपको दिया आ, बेंजीन में सेकेंडरी, ओ my God, तो सेकेंडरी है लेकिन बेंजीन वाला है। फिर आगे दिया हुआ है टर्शरी, कौन सा वाला? बेंजीन वाला। ठीक है सर, यही सबको फॉलो किया। तो सर मैंने अभी आपको क्या बोला, सबसे स्टेबल कौन सा होता है? आ, टर्शरी। और टर्शरी में भी अगर बेंजीन वाला है तो दो फैक्टर काम कर जाएंगे, एक तो स्टेबिलिटी ऑर्डर है ज्यादा, ऊपर से बेंजीन, तो सबसे ज्यादा होगा भैया फ्री रेडिकल स्टेबल कौन सा? ये वाला, बेंजीन वाला। फिर सेकेंडरी वाला, तो बेंजीन वाले खत्म हो गए, बेंजीन वाले दोनों खत्म। अब आ गए नॉर्मल मिथाइल। तो सर मिथाइल वाले केस में तो हमारा टर्शरी सेकेंडरी चलता ही है, तो टर्शरी वाला फिर सेकेंडरी वाला। तो मेरे हिसाब से मेरे को फर्स्ट वाला सबसे सही लग रहा है, मेरे को फर्स्ट वाला सबसे सही लग रहा है, बाकी को और चेक करता हूं मैं। चलो देखो, जैसे यहां पर सेकेंडरी है, टर्शरी है, फिर ये देखो बेंजाइल वाले बाद में लिखे और वहां पर रेजोनेंस होता है तो सर उनकी स्टेबिलिटी ज्यादा होती है, तो ये लोग पहले नहीं आएंगे। इस केस में भी यही हुआ है, बेंजीन वाले को पीछे कर दिया है तो ये भी नहीं होगा। इस केस में सही था, ये देखिए ये सही है, ये सही है, लेकिन ये और फिर ये। भैया अगर आप देखें, अगर आप फर्स्ट वाला और फोकस करें फोर्थ वाले को, तो इस केस में दिक्कत ये आ गई सर जी, सेकेंडरी वाला बेंजाइल पहले ले लिया और होना कौन सा चाहिए था? टर्शरी, इसीलिए ये वाला भी गलत है। तो आंसर is a, answer है ए।
ए फॉर आलू, ए फॉर आलू, देख लो, ए फॉर आलू, एक बार चेक कर लो। तो भैया क्वेश्चन नंबर 11, ए फॉर आलू, शानदार आलू, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है, डन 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 डन। चलो आगे बढ़ जाए, बढ़ो सर, टाइम नहीं है वो अपने पास। मैंने कहा अच्छा हाँ जाना है ना कहीं, ठीक है, क्लियर। तो भैया क्वेश्चन नंबर 12 ये देखते हैं। सर जी बेंजीन, सुंदर डायग्राम, कैसा सर? सुंदर डायग्राम। बेंजीन में होता क्या है सर, तकलीफ क्या है बेंजीन को? मैंने कहा कोई तकलीफ नहीं है, मान लो बेंजीन ऐसा होता है, ठीक है। तो अब क्या देखने को मिलेगा सर, बेंजीन में क्या होता है, ये जो अंदर वाला डबल बॉन्ड है वो इधर आएगा, ये वाला इधर आएगा और ये वाला इधर आएगा। तो फिर अगर हम डायग्राम बनाएं, फिर अगर हम डायग्राम बनाएं ये, फिर अगर हम डायग्राम बनाएं तो ऐसा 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 ऐसा। तो सर इसमें क्या हो रहा है, डबल बॉन्ड की पोजीशन चेंज होती है। जो डबल बॉन्ड होता है वो डीलोकलाइज्ड होता है, डीलोकलाइज्ड होता है, वो घूमता फिरता है। कौन? डबल बॉन्ड। और डबल बॉन्ड जो होता है वो होता है पाई इलेक्ट्रॉन्स। तो मेनली यहां पर जो पाई इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उनका डीलोकलाइजेशन होता है, उसी को अपन रेजोनेंस कहते हैं और उसी को देखा जाता है बेंजीन के अंदर। तो डीलोकलाइजेशन ऑफ सिग्मा इलेक्ट्रॉन मतलब सिंगल बॉन्ड वो नहीं है, delocalisation of non bonding electron वो भी नहीं है, बोथ पाई ये भी नहीं है। तो भैया आंसर है A, A A A A, A is the final answer. क्या है sir ji? Final answer. Sir ji question number 12 तक पहुंच गए, मजेदार तरीके से, शानदार तरीके से, लाजवाब तरीके से। जल्दी देख लो एक बार, फटाफट देख लो तो मजा आ जाए। जल्दी हो गया, डन। क्वेश्चन नंबर 12 यहां पर होता है समाप्त। इजी था, डरने की जरूरत नहीं थी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। डन। चल क्वेश्चन नंबर 13, ठीक है, कह रहा है the central carbon atom of a carbon anion possess. Carbo anion का क्या मतलब होता है सर जी? कार्बो एनायन का मतलब क्या होता है? माइनस चार्ज, मतलब उस पे तीन ग्रुप जुड़े होंगे और एक माइनस चार्ज ऐसा लगा हुआ है, ये होता है कार्बन एनायन। ये दिख रहा है। अब इसको थोड़ा प्यार से देखूं मैं तो देखो तीन तो बॉन्ड बन गए होंगे, और कार्बन के पास होता है एक इलेक्ट्रॉन, और एक इलेक्ट्रॉन माइनस चार्ज की वजह से आ गया तो दो हो गए भैया, और दो हो गए तो भैया एक है लोन पेयर, एक है लोन पेयर। अब देखो जरा ध्यान से देखना, कार्बन के पास दो इलेक्ट्रॉन और ये खुद के तीन, कितने हो गए पांच, एक इससे शेयर किया छह, एक सात और एक आठ, भैया ऑक्टेट कंप्लीट हो जाएगा। कार्बन आयन का ऑक्टेट कंप्लीट हो जाएगा। Six set of electron, six set का मतलब होता है छह इलेक्ट्रॉन होंगे उसके पास, नहीं सेंट्रल कार्बन के पास छह नहीं है, कितने हैं आठ हैं। नीचे देखो नन ऑफ दीज तो बिल्कुल नहीं। डुप्लेट ऑफ इलेक्ट्रॉन, क्या उसके पास दो हैं? नहीं सर वो भी नहीं है। सर उसके पास कितने हैं वो तो आप जानते ही हो, कितने सर जी इतने। ऑक्टेट कंप्लीट कर रहा है वो, क्या कंप्लीट कर रहा है? ऑक्टेट। कार्बन जो सेंट्रल एटम कार्बन हो रहा है उसके पास इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं टोटल एट इलेक्ट्रॉन, और एट इलेक्ट्रॉन का मतलब होता है octet of electron, octet of electron. चलो जल्दी नोट डाउन करो, चलो जल्दी नोट डाउन करो, जल्दी नोट डाउन करो, जल्दी फटाफट हो जाए तो बताइए सर। एक बार लाइक और शेयर भी बनता है, फटाफट एक बार लाइक शेयर भी बनता है, जल्दी, तभी तो मजा आएगा। देखो दिल बनाए आप लोग के लिए कितना शानदार। जल्दी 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 एक बार लाइक शेयर का मौका बनता है भैया, जल्दी जल्दी फटाफट, तभी मजा आएगा, नहीं तो मजा नहीं आएगा। ठीक है डन, जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी जल्दी, कुछ क्वेश्चन और। 14, okay. In aniline the NH2 group, aniline, aniline जानते हो कि नहीं जानते हो? पहली बात तो सर ये होता है एनिलीन, ये होता है एनिलीन, ठीक है। एनिलीन का जो नाइट्रोजन होता है उसके पास एक लोन पेयर भी होता है, ठीक है, डन। चलो, activates the benzene ring via both inductive and resonance effect. अगर एनिलीन इंडक्टिव इफेक्ट दिखाएगा या रेजोनेंसिंग इफेक्ट दिखाएगा तो वो भैया बेंजीन रिंग को एक्टिवेट कर देगा, ये वो कह रहा है। फिर कह रहा है deactivate the benzene ring via both इंडक्टिव एंड रेजोनेटिंग इफेक्ट, अगर दोनों इफेक्ट दिखाएगा तो वो बेंजीन रिंग को डीएक्टिवेट करेगा, ठीक है। या बोल रहा है एक्टिवेट करेगा वो बेंजीन को रेजोनेटिंग इफेक्ट से और इंडक्टिव इफेक्ट से डीएक्टिवेट करेगा, या तो वो बेंजीन रिंग को एक्टिवेट करेगा इंडक्टिव इफेक्ट से और रेजोनेंस से डीएक्टिवेट करेगा। पहली तो बात सुनो सर, सुनो भैया, जो एनिलीन है ना, ये आपका एक इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है। यहां पर क्या है? इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप। तो भैया ये क्या करेगा, इस लोन पेयर को अंदर भेजेगा और अंदर भेजने से पूरा इलेक्ट्रॉन अंदर घूमेगा, जिसको अपन कहते हैं रेजोनेटिंग इफेक्ट। और अगर अंदर इलेक्ट्रॉन जाएंगे तो सर ऑर्थो और पैरा पोजीशन पे नेगेटिव चार्ज आएगा। अगर अंदर इलेक्ट्रॉन जाएंगे तो ये जो ऑर्थो पोजीशंस है इन पे नेगेटिव चार्ज आएगा। नेगेटिव चार्ज आने का मतलब पूरी बेंजीन रिंग एक्टिवेट हो जाएगी। तो अगर एनिलीन ने रेजोनेंस इफेक्ट दिखाया तो बेंजीन रिंग क्या हो जाती है, एक्टिवेट हो जाती है। बिल्कुल सर। अब भैया बेंजीन रिंग एक्टिवेट होने का मतलब ये तो डीएक्टिवेट करा तो ये तो गया, बोल रहा है रेजोनेंस से डीएक्टिवेट होगी तो ये भी गया। अब ऑप्शन बचे ए और सी, क्योंकि उसमें यही बोला गया है रेजोनेटिंग इफेक्ट एक्टिवेट करता है बेंजीन रिंग को। ठीक है सर, इस बात से सहमत है। पहले इतना सोच लीजिए, पहले इतना समझ लीजिए, इतना नोट डाउन कर लीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। जल्दी इतना सोच लीजिए, समझ लीजिए, फिर अपन आगे बढ़ते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। जल्दी जल्दी जल्दी, फिर मैं आगे लेके चलता हूं आपको थोड़ा मजेदार तरीके से। इतने में क्लियर है? ठीक है सर। अब मान लो अगर इसने इंडक्टिव इफेक्ट दिखाया, क्या दिखाया? इंडक्टिव इफेक्ट, तो ये क्या करेगा, अपना लोन पेयर दे देगा किसी को। और अगर इसने किसी को लोन पेयर दे दिया, मान लो यहां से लोन पेयर गया, अगर ये लोन पेयर गया तो इसके ऊपर आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज। कौन सा चार्ज आएगा? Positive charge. तो ये बेंजीन से इलेक्ट्रॉन मांगेगा फिर, क्योंकि भैया उसके पास तो इलेक्ट्रॉन की कमी हो गई, तो बेंजीन से बोलेगा ला चल, मैंने तो वो कल उधार दिया था वापस चल ला ला। तो भैया अब बेंजीन से इलेक्ट्रॉन जाएंगे, और जब बेंजीन से इलेक्ट्रॉन जाते हैं तो अब ऑर्थो पैरा पोजीशन पे पॉजिटिव चार्ज आता है। कौन सा चार्ज आता है? पॉजिटिव। तो जब भी इंडक्टिव इफेक्ट होगा इसके साथ, तो अब आएगा ऑर्थो पैरा पे पॉजिटिव चार्ज, जो आपकी बेंजीन को कर देंगे डीएक्टिवेट, क्योंकि सर अब इलेक्ट्रॉन की कमी हो रही है, और इलेक्ट्रॉन की कमी अगर इंडक्टिव इफेक्ट करवा रहा है तो बेंजीन को डीएक्टिवेट करेगा। रेजोनेटिंग इफेक्ट तो ऑर्थोपैरा पे डेंसिटी को बढ़ा देंगे इलेक्ट्रॉन की, इसलिए वो क्या कर देते हैं, एक्टिवेट। और अगर देखा जाए तो फिर पहला वाला भी गलत हो गया, क्योंकि उसने कहा था दोनों में बढ़ जाएगी, एक्टिवेट हो जाएगी दोनों में बेंजीन, लेकिन सही आंसर है डी सी वाला।
एक्टिवेट होगी बेंजीन रिंग किससे? रेजोनेटिंग इफेक्ट से, देखो। और डीएक्टिवेट होगी किससे? इंडक्टिव इफेक्ट से। और ये दोनों बातें चल रही हैं बेंजीन के लिए। बेंजीन की एक्टिविटी, बेंजीन एक्टिव हो रही है और बेंजीन डीएक्टिवेट हो रही है रेजोनेटिंग इफेक्ट या फिर इंडक्टिव इफेक्ट से। जल्दी फटाफट नोट डाउन कर लो, जल्दी फटाफट नोट डाउन कर लो अच्छे से, एकदम ताबड़तोड़ तरीके से। फिर अपन आगे बढ़ते हैं और देखते हैं भैया क्या है अगला क्वेश्चन। तो भैया सी फॉर कूट आंसर आ गया है, सी फॉर कूट आंसर आ गया है, सी फॉर कूट आंसर आ गया है। जल्दी नोट डाउन करिए, हो जाए तो बताइएगा, फिर अपन आगे बढ़ते हैं। डन, चलिए चलो चलो चलो, हाँ मजा आएगा। सर अभी मैंने आपको बताया था कार्बोकैटायन फ्री रेडिकल कार्बोएनायन की क्या स्टेबिलिटी। सर जी फ्री रेडिकल की क्या थी? टर्शरी, सेकेंडरी, प्राइमरी। ऐसे ही कार्बोकैटायन की भी होती है। कार्बोकैटायन की अगर मैं स्टेबिलिटी की बात करूं, सर ये सब याद रखो, ये सब मैंने पढ़ाया है आपको। कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी की मैं अगर बात करता हूं तो जो फ्री रेडिकल की स्टेबिलिटी थी वही कार्बोकैटायन की होगी, टर्शरी, सेकेंडरी और प्राइमरी। टर्शरी, सेकेंडरी और प्राइमरी। कोई तकलीफ तो नहीं, कोई दुख तो नहीं है क्या? नहीं ना। मतलब सर अगर मैं आपको ऐसा लिख दूं, ये अगर मैं आपको ऐसा लिख दूं, अगर मैं आपको ऐसा लिख दूं तो आप ध्यान से देखिए सर, इस कार्बन से कितने कार्बन जुड़े हुए हैं? एक, दो, तीन, तो इसको कहेंगे टर्शरी कार्बोकैटायन, ठीक है। इससे कितने जुड़े हुए हैं कार्बन? एक, दो, तो इसको कहेंगे सेकेंडरी कार्बोकैटायन। इससे कितने जुड़े? एक ही जुड़ा है, तो इसको कहेंगे प्राइमरी कार्बोकैटायन। बात समझ रहे हो? तो सर इन तीनों में अगर मैं कंपेयर करूं तो सबसे ज्यादा स्टेबल ये होगा। तीन तीन बेस्ट फ्रेंड है, जब भाई का कटा है तो तीन तीन बेस्ट फ्रेंड है भाई के पास। जो बेचारा टेंशन में रात में पहले बात करता था, आपको इसी से बात नहीं हो रही, तो अब ये तीनों दोस्ती सहारा देते हैं। एक दिन एक बात करता है, दूसरे दिन दूसरा बात करता है, तीसरे दिन तीसरा बात करता है। इसके पास दो ही लोग हैं, तो एक दिन अकेले सोना पड़ता है उसको बिना बात करे। इधर तो एक ही है, कब तक बात करेगा बेचारा, कहता भाग यहां से निकल। तो सबसे ज्यादा स्टेबल कौन है? टर्शरी कार्बोकैटायन। बस आपको यही ढूंढना है यहाँ पर, कौन टर्शरी कौन प्राइमरी। आ जाओ जल्दी आओ फटाफट। देखो किस पे लगाए प्लस, इस पे लगाए, इस पे लगाए, इस पे लगाए, इस पे लगाए। ध्यान से देखना, ये एक कार्बन होगा, ये भी एक कार्बन। इस कार्बन से कितने कार्बन जुड़े? सिर्फ एक ही जुड़ा ना पीछे। ध्यान से देखो भाई, ये कार्बन है मेन जिसपे प्लस रहता है, उससे कितने जुड़े हैं पीछे? सर एक ही जुड़े। अरे अब वो तो उसका दोस्त, फिर उसका दोस्त, इसका दोस्त कौन है? एक ही है। अगर एक ही है तो ये कौन सा कार्बोकैटायन कहलाएगा? प्राइमरी वाला, जिसके पास एक ही था। ऊपर वाले में भी ऐसे ही है, देखो इससे कितने जुड़े? एक ही जुड़े। एक जुड़ा है तो कौन सा कार्बोकैटायन है? प्राइमरी वाला। ऊपर आओ, ऊपर वाला ये है मेन कार्बन प्लस वाला, इससे कितने जुड़े? एक और ये दो, तो इसके पास दो ही दोस्त है, तो ये कौन सा कार्बोकैटायन है? सेकेंडरी वाला। अब इससे ढूंढो, इससे एक जुड़ा है, दो जुड़ा है और तीन जुड़ा है, तो इससे कितने जुड़े हैं? तीन दोस्त जुड़े हैं, तो ये कहलाएगा टर्शरी कार्बोकैटायन। और मैंने कहा सबसे स्टेबल कार्बोकैटायन कौन सा होता है? टर्शरी वाला, जिसके पास तीन दोस्त है, संभाल लेंगे। तो फिर आंसर कौन सा है भैया? B for beautiful answer, B for beautiful दोस्त, दोस्त के नाम पे ये क्वेश्चन। चलो, तेरे जैसा यार कहां, बस वही वाली बात है, ठीक है। जल्दी जल्दी जल्दी, कैसा ये याराना। चलो फिफ्टींथ क्वेश्चन खत्म यहाँ पे, जल्दी नोट डाउन करिए, समझ गए? तो याद रखना जितने ज्यादा दोस्त उतना ज्यादा स्टेबल कार्बोकैटायन, उतना ज्यादा स्टेबल कार्बोकैटायन, बिल्कुल एक नंबर, डन, पक्का। तो second is the right answer, ठीक है, ब्यूटीफुल दोस्त, ओके। चलिए, ओ ये क्या हुआ, पंद्रह क्वेश्चन पे खत्म, क्या कर सकते हैं, ठीक है, done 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 done, जितना होना था हो गया, आप क्या कर सकते हैं। तो मजा आया क्या नहीं आया पहले तो ये बताओ। पंद्रह के पंद्रह मुझसे पहले किससे बन गए थे ये बता दीजिए पहले तो जल्दी। पंद्रह के पंद्रह मुझसे पहले से किससे बन गए थे, जल्दी हाथ ऊपर कर दीजिए। और आज कमेंट में यह बताएंगे सबसे टफ वाला क्वेश्चन किसको लगा और कौन सा लगा, और सबसे इजी वाला कौन सा था। अच्छा एक चीज और बताऊंगा, इसी के पहले सारे रिकॉर्डेड लेक्चर रखे हुए हैं इसके, किसके, organic chemistry के। बस आपको जाना है और पढ़ना है। अब बच्चे बोलते हैं सर हम जाएंगे कहां से, हमें समझ में नहीं आ रहा। मैंने कहा भैया इसी के डिस्क्रिप्शन में एक प्लेलिस्ट है, class 11th की प्लेलिस्ट, मेरी सबसे बढ़िया प्लेलिस्ट। आपसे क्लिक करिए सारे चैप्टर मिल जाएंगे, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 7, नौ चैप्टर है, अपन है अभी आठवें पे, पूरे सात चैप्टर कंप्लीट, आठवां भी पूरा कंप्लीट रखा है। आप पढ़ो तो सर, आप करो तो सर, अगर कोई दिक्कत आए तो फिर बोलो ना, कोई दिक्कत नहीं आएगी। ए वन काम चलेगा। कैसा काम चलेगा? ए वन। डन ना, पक्का ना? ठीक है सर, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो यही तो मैं कहना चाह रहा हूं सर, टेंशन नहीं लेना है। अगर आप टेंशन लोगे तो फिर आप फंसते चले जाओगे, ठीक है। बाकी आप जानते हैं रेगुलरली इलेवेंथ और ट्वेल्थ के लेक्चर्स आपको प्रोवाइड कराता हूं, साथ ही साथ लाइव लेक्चर्स प्रोवाइड कराता हूं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। कोई भी दर्द दुख पीड़ा हो तो लिख दो, लिख दो ना, बिल्कुल। और अगर सब बढ़िया तो एक बार फायर वाला इमोजी डाल दीजिए। बाकी आप जानते हैं Magnet Brains आपके पीछे लगा हुआ है बिल्कुल शानदार तरीके से, क्योंकि अपन को यहां आना है। अपना टारगेट बड़ा है सर, और जब टारगेट बड़ा होता है तो मेहनत और जान दोनों लगानी पड़ती है, यह बात याद रखना। इंग्लिश मीडियम है जिसमें CBSE बोर्ड और दिल्ली बोर्ड पूरा कवर करते हैं, वहीं अगर अपन हिंदी मीडियम की बात करें तो CBSE बोर्ड के साथ Bihar board, UP board, MP board और राजस्थान बोर्ड, इनको भी कवर किया जाता है मजेदार और शानदार तरीके से। साथ ही साथ वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश, इनको भी कवर करते हैं शानदार और मजेदार तरीके से, कोई दिक्कत तो नहीं। अब अगर अपन आगे देखें तो सर ई बुक्स, E-Notes ये भी अवेलेबल है, कई बार बताया है। कहां मिलेगा सर? डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा शानदार तरीके से। वहां पर एक लिंक मिलेगी, बस क्लिक करिए और सीधे उठा लीजिए अपने नोट्स शानदार। डीपीपीज एंड पीवाईक्यूज भी करवाए जाते हैं, कुछ नहीं छोड़ा जाता सर, आप करो तो, अगर नहीं हो तो फिर बताओ, अपन देखते हैं। जी हाँ, साथ ही साथ अगर आप देखें, अगर कोई फर्स्ट टाइम चैनल पे आया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, काम आसान हो जाएगा कि आपको सारे रिकॉर्डेड लेक्चर्स और लाइव लेक्चर्स मिलने लगेंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं होगी। साथ ही साथ अगर अपन देखें तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा, बहुत जरूरी है, सबसे जरूरी है, सबसे असरदार है, ठीक है, बात समझ रहे हैं, बिल्कुल मजेदार काम होने वाला है, एक तरफा। दूसरी इंपॉर्टेंट बात अगर मैं बात करूं तो Magnet Brains की वेबसाइट पे जाके भी आप कोर्स को देख सकते हैं, पूरा एट फ्री प्लेलिस्ट के फॉर्म में सब कुछ जमा हुआ मिल जाएगा। लेकिन अगर वाईटी पे मजा आ रहा है तो यहीं चलने दीजिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो कल मिलने वाले हैं इसी के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पे, तो आना ना भूलेंगे, सेम टाइम सेम जगह, कोई दिक्कत तो नहीं है, कोई भूलेगा नहीं बिल्कुल। एक और शानदार, एक और बेहतरीन लेक्चर होने वाला है कल, इतना तैयार कर लीजिए। अगर कोई डाउट हो तो आज कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए, तो मैं कल अगर लगेगा तो मैं कल उसको ले आऊंगा इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ। Done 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 done. अब मिलेंगे कल, तब तक के लिए bye bye, thank you so much, जय हिंद।